अस्सलाम वालेकुम everyone, this is Guyton chapter number 33। इस पार्ट में हमने पढ़ना है vitamin B12, folic acid और pernicious anemia. अच्छा भाई, आप लोगों को पिछले लेक्चर में बताया था कि vitamin B12 और folic acid का रोल होता है आरबीसी को मैच्योर करने में। चलें ठीक है, अब इसमें हमने डिस्कस करना है कि एक्चुअली एग्जैक्टली मैच्योर किस तरह करता है। नंबर वन, अगर B12 और folic acid की डेफिशिएंसी हो जाए तो वो मैच्योरेशन डिफेक्ट किस तरह प्रेजेंट करेगा, ठीक है। और ये B12 और folic acid की डेफिशिएंसी एक्चुअली होती क्यों है, और B12 और folic acid के सोर्सेज क्या हैं, किन खाने वाली चीज़ों में B12 और folic acid होता है, ठीक है। फाइनली जी B12 और folic acid अगर नहीं होगा तो एनीमिया हो जाएगा, ठीक है जी, आरबीसी मैच्योर नहीं होगा और एनीमिया हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, अब ये फ्लो चार्ट शुरू करते हैं। होता ये जी B12, सारी स्टोरी में B12 का जिक्र करूंगा और फिर सेम ही story, almost same story folic acid पे भी अप्लाई हो जाएगी। अच्छा जी, तो स्टार्ट करते हैं यहां से, फ्रॉम here. B12 किन खाने की चीज़ों में होता है? ये बीफ में होता है, लिवर में होता है और चिकन में होता है। बीफ, लिवर और चिकन में B12 ज़्यादा होता है। चलें जी, आपने ये बीफ, लिवर, चिकन खा लिए तो फिर क्या हुआ, B12 आपके स्टोमक में चला गया। जब B12 आपके स्टोमक में चला जाता है तो फिर parietal cells of stomach intrinsic factor release करते हैं। Parietal cells of stomach intrinsic factor release करते हैं। अच्छा भाई, ये इंट्रिंसिक फैक्टर क्या बुलाया और उसका काम क्या है? इंट्रिंसिक फैक्टर, ये जी इंट्रिंसिक फैक्टर और B12 complex. Intrinsic factor क्या करता है? इंट्रिंसिक फैक्टर B12 को, ये येलो कलर में B12 है, B12 को डाइजेस्ट होने से बचाता है और इसकी एब्जॉर्प्शन में असिस्ट करता है। B12 stomach में आता है ना, तो अब B12 तो डाइजेस्ट हो जाएगा, डाइजेस्ट से मुराद है कि B12 तो टूट जाएगा। अब B12 को टूटने से बचाने के लिए intrinsic factor parietal cells release करते हैं। वो इंट्रिंसिक फैक्टर B12 के साथ, ये देखो, ये एक लिंक बना लेता है, एक कॉम्बो बना लेता है। इंट्रिंसिक फैक्टर B12 के साथ बाइंड कर जाता है और इसको डाइजेस्ट होने से बचाता है इंट्रिंसिक फैक्टर। और ना सिर्फ डाइजेस्ट होने से बचाता है बल्कि B12 की एब्जॉर्प्शन भी करवा देता है म्यूकोजल इलियम में जो म्यूकोजल सेल्स हैं वहां से, ठीक है। पहले तो इंट्रिंसिक फैक्टर ने B12 के साथ अटैच होकर इसको डाइजेस्ट होने से बचाया, फिर इंट्रिंसिक फैक्टर ने B12 के साथ अटैच्ड ही है और इसको पकड़ के ले गया है इलियम के अंदर जो म्यूकोजल सेल्स हैं, ठीक है, और वहां पे भी जाके उनके साथ अटैच करवा दिया है और वहां पे ताकि ये B12 एब्जॉर्ब हो सके, यानी कि बॉडी के अंदर जा सके। अब यहाँ पे क्या होगा कि B12 और इंट्रिंसिक फैक्टर का कॉम्बिनेशन, ये पिनोसाइटोसिस होगी और B12 चला जाएगा ब्लड के अंदर, ठीक है। अब जब पिनोसाइटोसिस होगी इंटेस्टाइन में, इलियम में, तो ये ब्लड के अंदर चला जाएगा B12, और फिर ये ब्लड में घूमता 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 B12 जाके लिवर के अंदर स्टोर हो जाएगा, ठीक है। अब B12 आया था फूड से, बीफ लिवर चिकन से, स्टोमिक में गया, वहां से स्टिमुलस मिला पराइटल सेल्स को, पराइटल सेल्स ने इंट्रिंसिक फैक्टर रिलीज कराया, इंट्रिंसिक फैक्टर ने B12 के साथ एक, एक कॉम्प्लेक्स बना लिया और B12 को डाइजेस्ट नहीं होने दिया। फिर इसी B12 को इंट्रिंसिक फैक्टर ने एब्जॉर्ब करवाया है through mucosal cells of ileum, और वहां से क्या हुई थी बेसिकली पिनोसाइटोसिस, और पिनोसाइटोसिस होकर B12 चला गया ब्लड में। अब ब्लड में B12 घूमता घूमता लिवर में जाके स्टोर हो गया, और जब भी बोन मैरो को आरबीसी को मैच्योर करने की जरूरत पड़ेगी तो लिवर से B12 निकलेगा और बोन मैरो में जाके चला जाएगा और वहां पे जाके आरबीसी को मैच्योर कर देगा, ठीक है। अब ये आरबीसी, चलो ये तो B12 अंदर गया और किस तरह पहुंचा लिवर में और फिर जी बोन मैरो तक पहुंच गया, ये तो सारी स्टोरी बता दी आप, और इंट्रिंसिक फैक्टर की स्टोरी भी बता दी। अब ये आरबीसी को बेसिकली मैच्योर किस तरह करता है, किस आरबीसी की फॉर्मेशन के स्टेप में B12 की जरूरत होती है? तो जनाब B12, vitamin B12 RBC का जो डीएनए होता है वो डीएनए फॉर्मेशन में B12 का रोल होता है। डीएनए फॉर्मेशन के किस जगह पे B12 का रोल होता है? डीएनए की आप अगर बेसिस याद करें तो आपके जहन में आएंगी adenine, guanine, thymidine and uracil. याद आई? Adenine, guanine, thymidine and uracil. तो उसमें जो थाइमिडीन है ना, तो थाइमिडीन ट्राइफॉस्फेट उसको बनाने में B12 का रोल है। बात है कि B12 में आरबीसी को मैच्योर करवाना है। मैच्योर किस तरह करवाएगा भाई? क्योंकि B12 DNA synthesis में इंपॉर्टेंट होता है। अच्छा, डीएनए सिंथेसिस में किस चीज में इंपॉर्टेंट होता है? जो थाइमिडीन है ना बेस, तो वो थाइमिडीन ट्राइफॉस्फेट को बनाने में डीएनए सॉरी B12 मदद करता है। थाइमिडीन ट्राइफॉस्फेट को बनाने में B12 मदद करता है। अच्छा ठीक हो गया, तो ये तो डीएनए की फॉर्मेशन है। अब बताओ क्या आरएनए की फॉर्मेशन में भी B12 का रोल हुआ कि नहीं? जी नहीं। आरएनए में क्या होता है? आरएनए में थाइमिडीन की, की बजाय होता है यूरेसिल। बाकी एडेनिन, गुआन, गुआनिन और साइटोसिन तो अपनी जगह पे होते हैं, मगर थाइमिडीन की जगह आरएनए में यूरेसिल होता है। तो इसका मतलब है कि B12 अगर डेफिशिएंसी होगी तो, तो डीएनए की सिंथेसिस में मसला हो जाएगा, और आरएनए की सिंथेसिस ठीक होगी, ठीक है। अब ये जो डेफिशिएंसी वाला केस है तो वो अब यहाँ पर देखते हैं। अब बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी बॉडी में क्यों हो जाती है? दो वजूहात हैं, दो तीन वजूहात। या तो भाई आप डाइट में, डाइटरी डेफिशिएंसी है, डाइट में बी ट्वेल्व ले नहीं रहे, खा नहीं रहे बी ट्वेल्व, ठीक है, जब डाइट में ही नहीं ले रहे तो फिर अंदर कैसे जाएगा। अच्छा, दूसरी चीज़ होती है कि डाइट में तो आप ले रहे हो मगर कोई इंटेस्टाइनल प्रॉब्लम है, इंटेस्टाइन में एब्जॉर्ब नहीं हो रही बी ट्वेल्व, यानी कि मैल एब्जॉर्प्टिव डिफेक्ट हो गया है। इंटेस्टाइन की लेयरिंग में कोई ऐसा डिफेक्ट हो गया कि खाने की चीज़ें एब्जॉर्ब नहीं हो रही सही तरह, उसे कहते हैं मैल एब्जॉर्प्शन। या तो डाइट, या तो आप डाइट में नहीं ले रहे, डाइट में ले रहे हो मगर या तो फिर एब्जॉर्ब नहीं हो रहा सही तरह, ठीक है, तो इनकी वजह से बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी होगी। अच्छा, एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जिस जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है और, और जिस पे सवाल आता है वो है pernicious anemia. ये भी बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी का एक कॉज है, इसलिए मैंने सबसे ऊपर लिखा है और यहाँ सारा फ्लो चार्ट शुरू किया। तो ये pernicious anemia क्या है? pernicious anemia में भी बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी हो जाती है। देखो बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी, मगर क्यों होती है pernicious anemia में बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी? क्योंकि बेसिकली pernicious anemia में इंट्रिंसिक फैक्टर का लेवल बॉडी में कम हो जाता है, इंट्रिंसिक फैक्टर नहीं बनता है। इंट्रिंसिक फैक्टर क्यों नहीं बन रहा भाई? इंट्रिंसिक फैक्टर इसलिए नहीं बनता क्योंकि गैस्ट्रिक म्यूकोजा में एट्रोफी हो जाती है, ठीक है, गैस्ट्रिक म्यूकोजा में एट्रोफी हो जाती है जिसकी वजह से जो गैस्ट्रिक सिक्रीशंस हैं वो कम हो जाती हैं, और गैस्ट्रिक सिक्रीशंस में एक सिक्रीशन इंट्रिंसिक फैक्टर भी है, तो इंट्रिंसिक फैक्टर pernicious anemia में कम हो जाता है क्योंकि गैस्ट्रिक एट्रोफी हो गई है। जब इंट्रिंसिक फैक्टर कम हो गया तो फिर बी ट्वेल्व से इतना ना वो सेफ ही नहीं रहेगा और एब्जॉर्ब भी नहीं हो सकेगा, तो बॉडी में बी ट्वेल्व का लेवल कम हो गया। जब बॉडी में बी ट्वेल्व का लेवल कम हो गया है तो जो डीएनए में डीएनए फॉर्मेशन के लिए थायमिडीन ट्राइफॉस्फेट की जो ज़रूरत थी, तो थायमिडीन ट्राइफॉस्फेट नहीं बनेगा अगर बी ट्वेल्व का लेवल कम होगा। अच्छा, जब थायमिडीन ट्राइफॉस्फेट नहीं बनेगा तो क्या होगा? डीएनए सिंथेसिस और डीएनए मैच्योरेशन में मसला होगा। मगर अगर आप गौर करें आरएनए में तो थायमिडीन की जरूरत नहीं थी, उसमें तो यूरेसिल की जरूरत थी, तो आरएनए सिंथेसिस तो जबरदस्त होती जाएगी। अच्छा भाई, ये डीएनए मैं क्यों बता रहा हूँ कि मैं आरएनए क्यों बार बार फिट क्यों कर रहा हूँ डीएनए के साथ? बात यह है कि डीएनए कहाँ पड़ा होता है? न्यूक्लियस में। आरएनए का रोल क्या होता है मेन? आरएनए की अगर आप टाइप्स देखें तो उसमें हमारे पास होता है मैसेंजर आरएनए जो जाता है साइटोप्लाज्म में, और फिर वहां पे होता है राइबोसोमल आरएनए, वो भी होता है साइटोप्लाज्म में, और फिर हमारे पास ट्रांसफर आरएनए होता है, वो भी होता है साइटोप्लाज्म में, और इन सारों ने मिलके साइटोप्लाज्म में प्रोटीन फॉर्मेशन करानी होती है। और जब प्रोटीन साइटोप्लाज्म में बनती है तो वहां पर ढेर सारा साइटोप्लाज्म में कंटेंट बढ़ जाता है। तो इससे हम ये कह सकते हैं कि डीएनए मैच्योर नहीं हो रहा, इसका मतलब है डीएनए या न्यूक्लियस का साइज नहीं बढ़ रहा, डीएनए मैच्योर नहीं हो रहा, इसका मतलब है न्यूक्लियस नहीं मैच्योर हो रहा, यानी कि न्यूक्लियस का साइज नहीं बढ़ रहा जिस तरह ग्रो करना चाहिए था न्यूक्लियस को। मगर साइटोप्लाज्म आराम से नॉर्मली मैच्योर करता रहता है, क्योंकि साइटोप्लाज्म में तो आरएनए ने आना था, प्रोटीन ने बनना था आरएनए के आने से, तो साइटोप्लाज्म आहिस्ता आहिस्ता ग्रो कर ही जाता है और उसके अंदर जो जो डीएनए वो अंदर ही छोटू छोटू सा पड़ा रहता है। अब नॉर्मली तो ऐसे होता है ना कि डीएनए भी बड़ा होता रहता है नॉर्मली और साइटोप्लाज्म भी बड़ा होता है। डीएनए और साइटोप्लाज्म की आपस में जो रेशो है ना साइज की, वो बराबर रहती है तकरीबन मोस्ट ऑफ द सेल्स में, कुछ ऊपर नीचे हो जाता है। इसे कहते हैं न्यूक्लियो साइटोप्लाज्मिक रेशो, ठीक है। अब जब न्यूक्लियस और साइटोप्लाज्म के साइज में सिंक नहीं रहेगा, बराबर तौर पे ग्रो नहीं करेंगे, तो हम उसे कहते हैं न्यूक्लियोसाइटोप्लाज्मिक asynchrony. There is no sync between the growth of nucleus and cytoplasm, nucleocytoplasmic asynchrony. ठीक है, तो न्यूक्लियस साहब मैच्योर हो नहीं रहे, साइटोप्लाज्म मैच्योर हो ही जा रहा है, इसका मतलब है न्यूक्लियस का साइज छोटा है, साइटोप्लाज्म का साइज बड़ा होता जा रहा है। अच्छा ठीक हो गया अभी, तो अब फिर क्या होगा? अब माइटोसिस कब होती है? माइटोसिस हमेशा तब होती है जब न्यूक्लियस ग्रो कर कर के मैच्योर हो जाता है। जैसे ही न्यूक्लियस मैच्योर हो जाता है तो अगली रेप्लिकेशन की तरफ न्यूक्लियस मूव कर जाता है। अब इसमें क्या होगा, न्यूक्लियस ने मैच्योर ही नहीं करना। जब न्यूक्लियस ने मैच्योर ही नहीं करना तो न्यू, तो वो न्यूक्लियस ने रेप्लिकेटिंग सिग्नल ही नहीं देना सेल को, यानी कि सेल इसमें रेप्लिकेट नहीं होता सही तरह। और क्या होता है, इस सेल का न्यूक्लियस छोटा सा रह जाता है और क्या होता है, साइटोप्लाज्म बड़ा सा हो जाता है। तो हमारे पास एक ऐसा आरबीसी आ जाएगा जिसका बेसिकली साइज बहुत बड़ा है, एमसीवी बहुत बड़ा है, मीन कॉर्पस्कुलर वॉल्यूम आरबीसी का एवरेज साइज बहुत बड़ा हो जाएगा। तो हमारे पास जी एक लार्ज साइज का सेल आ जाएगा, ठीक है। तो इससे पहले कि वो मैच्योर हो और रेप्लिकेट करे, ठीक है। तो बेसिकली vitamin B12 डेफिशिएंसी में लार्ज साइज्ड आरबीसीज बन जाते हैं। क्यों जी? क्योंकि जी मैच्योरेशन डिफेक्ट है। क्यों मैच्योरेशन डिफेक्ट है? वही डीएनए थाइमिडीन वाली स्टोरी। अब इसमें इसके साथ एक और चीज़ भी होती है, तो एनीमिया क्यों होगा? एनीमिया इसलिए होता है कि इसकी जो मेम्ब्रेन है ना, जब साइज इस तरह बड़ा हो जाता है आरबीसी का, तो इसकी मेम्ब्रेन बहुत ही फ्रेजाइल हो जाती है, फ्लिम्जी मेम्ब्रेन हो जाती है, यानी कि ईजिली टूट जाती है। वो सेल जब वो फ्रेजाइल होती है, वो सेल इजीली रप्चर कर जाता है, तो फिर आरबीसी की लाइफ ही शॉर्ट होती है। तो शॉर्ट लाइफ आरबीसी, जब आरबीसी डिस्ट्रॉय हो जाएगा तो इसका मतलब है एनीमिया हो जाएगा।
ठीक हो गया। तो इससे हम कहते हैं pernicious anemia या vitamin B12 डेफिशिएंसी की वजह से जो एनीमिया हो रहा है। ठीक हो गया। तो ये सारी स्टोरी थी vitamin B12 की, कहाँ से एब्जॉर्ब होता है, किस तरह होता है, वो pernicious anemia किस तरह कराता है, डाइटरी डेफिशिएंसी और मैल एब्जॉर्प्शन सारा कुछ। ठीक है, इसमें ये एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट है, ना सिर्फ physiology फर्स्ट ईयर के लिए बल्कि आगे सारी क्लासेस के लिए भी। ठीक है, अच्छा अब ये तो थी बाई बी ट्वेल्व की story and with reference to pernicious anemia. अब folic acid कहाँ पे आएगा बीच में? तो folic acid भी इसी तरह मेच्योरेशन करवाता है जिस तरह सारी स्टोरी मैंने बी ट्वेल्व की बताई है। ठीक है, और folic acid की डेफिशिएंसी भी होती है, मगर रिलेटिवली folic acid की डेफिशिएंसी ना बहुत रेयर होती है। रीजन बिहाइंड कि उसके स्टोर्स बहुत ज़्यादा होते हैं। अच्छा चलें, फिर भी अगर तो बिल्कुल ही कोई टी एंड टोस्ट डाइट पे चला जाए ना, कोई कुछ ना खाए, सिर्फ हल्की फुल्की चाय शाय ले रहा हो कोई, ठीक है, तो फिर वो उसको folic acid डेफिशिएंसी कई सालों में हो जाती है, या मैल एब्जॉर्प्शन एब्जॉर्प्टिव डिफेक्ट्स हो जाए इसी तरह, तो उसमें folic acid की डेफिशिएंसी होती है। अब folic acid होता किन चीज़ों में है? ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स में होता है, फ्रूट्स में होता है, and again liver, meat and liver, ठीक है, उनके अंदर folic acid होता है। ठीक है, so this was B twelve, folic acid and pernicious anemia, जिसमें कि pernicious anemia is extremely important.